बगवान शिफ के अराधना के महिने सावन की शिरुवात हो चुकी है प्रदेश भर में सावन के पहले सुमवार पर भोलनात को रिजाने के लिए शिवालियों में भोर सही लाखो श्रदानूं का ताता लग गया सभीने शिफ को प्रसंद करने के लिए उन्हें अत्यंत प्रेव भांग धतूरा चड़ा कर अपनी मुरादों की अर्जी लगाई बोले कि भक्ती का ये नजारा देश के हर शिवाले में देखने को मिला शिव की नगरी वारनसी के घाटों पर सुभस सही श्रदालों निस्नान किया इस मौके पर दूर दूर से कावडिय भगवान शिव के दर्शन के लिए काशी पहुंचे नकेवल पूरवांचल बलकी देश और विदेश के कोने कोने से भी शिव भक्त बाबा काशी विशुनात के दर्शन के लिए जुट गए बाबा काशी विशुनात के दर्शन के लिए कावडिया देराच से ही गंगास नान करके विशुनात के दर्शन के लिए कतार में लगे रहे इस दोरान फिजाओं में हर हर महादेव किनारों की गूंज चारो ओर सुनाई दी पूरी काशी नगरी शिव मय हो गई, अनुमान लगाय जा रहा है कि सावन के पहले सुमवार लगभग दो लाग से जादा दर्शनार्ती बाबा काशी विश्वनात का दर्शन करेंगे, वहीश्र धालू के मताबिक भगवान को जल चड़ाने से सभी मनुकामनाय जल्द पूर होती हैं. इस बार हम लोगों ने पूरे श्रावन मास के जो भक्त हैं, उनकी दरस्था को बहुत चुस्त दुरुस्त रखा है, और जैसा कि आप देख सकते हैं, जितनी भी बैरिकेटिंग बन लगाई गई है, मदागीन चौराहे से लेकर गेट नमबर 4 से होते हुए, मंदिर के जहां भी उनको इंतजार करना है, इस पूरे एरिया में पुरा रेड कार्पेट मिछाई गई है, और ताकि उनके पैरों में चुभन ना हो, और उस पर पानी का श्रिकाव को साफ रखा जाएगा, और इसके साथ-साथ मंदिर के अंदर उनको जो व्यवस्ताएं थी, उसमे उदर भगवान कृष्णे की नगरी मतुरा में भी शिव के दर्शन के लिए श्रधालों का सहलाब उमड़ पड़ा, सुभह से ही मंदिरों में हजारों की तादात में पहुंचे श्रधालों ने शिवलिंग पर जलाविशे कर शिव की अराधना की, सावन के पहले सोंबार क भगवान शिव की पूजा करने से सब कुछ अच्छा रहता है भगवान शंकर के अनेको रूप के धाम प्रयाग राज में श्रधार जोश के साथ सावन के पहले सोंबार को भगतों का शिव मंदिरों में जमावड़ा देखने को मिला, इस मौके पर प्रयाग राज के शिव मंदिरों में श्रधालों का सहलाब उमर पड़ा, श्रधालों बोलेनात को जला भी शेक और उद्रा भी शेक किया। शेहर के अतिहासिक सोमेश्वर धाम मंदर में भक्तों का ताता सुभ़ से ही देखने को मिला। और लोगों ने बोलेनात के अराधना कर मन की मुराद को पूरी करने की कामना की। सावन के महिने में हर कोई भगवान भोले को खुश करने के लिए दूद बेल पत्र और फूल चड़ा रहा है लेकिन प्रयाग राज में एक ऐसा भक्त था जो भगवान भोलेनात को दूद ना चड़ा कर गरीब बच्चों को दूद पिला रहा है। इस भक्त की माने तो इन ज दरूरत मंदों को दूद पिलाने से सीधे शिव भगवान तक दूद पहुंचता है। लीटर दूद आप चड़ाते हैं तो कमसका में एक लीटर दूद किसी दरूरत मंद और अपने जो भाई बहन जो बच्चे जो इस योग ये नहीं हैं उनको पिला करके उनकी पूर्ती करें। क्योंकि ये कहा गया है कि सब शिव का अंश हैं तो शिव के साथ साथ उनके अं भक्त सच्चे मन से भगवान का विशेक और अराधना करता है उसकी सभी मनुकामनाई पूरी होती हैं। से प्रसन करने के लिए उनका जलाविशेक कर रहे हैं। साथी भूले को पुष्प, बेलपत्र और धतूरा अरपित कर रहे हैं। परुकबाद में काशी के बाद सरवाधिक शिव मंदिर है सिले से अपरा काशी भी कहा जाता है। कराई लेते हैं। बहुती मतलब भूले, उनका नामी भूले है, ऐसलिए वो भूले बंडारी है। बोलिनात का महमाने जाने वाला सावन में रामनगरी विश्य वमय हो गई। सर्यू घाटों से लेकर नागेश्वरनाद, भदेश्वरनाद सहित, प्रमुख मंदिरों में श्यू भक्तों का ताता लगा हुआ है। राम की नगरी आयोध्या में चारो तरफ बंबं भूले और बोल बं के नारे गुंज रही है। बगवान नागेश्वर महराज जो यहां विराजवान है, एक 12-14 लंगों में से एक है। इनका पूजन ए बगवान क्या है नागेश्वर जो अपने सर्प और नागों को धारून करते हैं, उनहीं का नाम नाग इस्वर है। सावन के पहले सोमवार पर अलीगड मीभी शिव मंदर में भक्तों ने शिवक्यराधना की गंगा घाट से कावड लेकर आने वाले श्रद्धालू बड़ी ही सेवा भाव से भगवान शंकर की पूजा अर्चना में मगने हैं भोलनात को खुश करने के लिए सभी भक्त शिवालियों में जलावी शेक कर रहे हैं आपी दिन से यहां से भक्त शार्दार हैं भी रहे हैं तुछ को सूचती हैं जो कछ हो जाए व अच्छा है कितने टाम से आप जलाव से करने आ रहे हैं ऐसी मानिता है कि सावन के महिने में ही समुद्र मंथन से निकले विश का पान कर भोलनात ने पूरी दुनिया को बचाय था जिसके चलते भोलनात को शीतलता चाहिए इसी मानिता को लेकर सावन के महिने में श्रदालू भोलनात का जलावी शेक करते हैं लोगों के ऐसी आस्था है कि सावन महा में भोलनात को जल चड़ाने से जीवन के कश्टों से मुक्ति मिलती है